हेलो दोस्तों, हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो UPSSSC का जो पेपर होने वाला है जुलाई में, युवा कल्याण अधिकारी, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो है आपके लिए होगा। तो युवा कल्याण अधिकारी का जो पेपर होगा उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। उसमें हम लोग देखेंगे कि उसका सलेबस क्या है और एग्ज़ाम कब होगा। तो एग्ज़ाम जुलाई के लास्ट वीक में होने वाला है और क्या-क्या पढ़ना है और पूरी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए हमारी युवा कल्याण अधिकारी का जो पेपर होगा उसके लिए। तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल Academy Anywhere में। दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, तो ताकि जो भी हम वीडियो डालें आपको वो आपकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो अभी जो युवा कल्याण अधिकारी का पेपर होने वाला है उसका सलेबस जो है वो है इसके चार पार्ट में हैं। जैसे सामान्य बुद्धि परीक्षण होगा तो उसमें पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे और सामान्य ज्ञान होगा इससे भी पचास क्वेश्चन होने वाले हैं, और सामान्य विज्ञान एवं अंक गणित इससे भी पचास क्वेश्चन आने वाले हैं, और सामान्य हिंदी इससे भी पचास क्वेश्चन आने वाले हैं। यानी कि चार सौ नंबर का ये पूरा पेपर होगा और दो सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और समय जो होगा दो घंटे में ये सब होने वाला है। पूरी स्ट्रेटजी है ये युवा कल्याण अधिकारी के लिए। तो इसको हम अच्छे से अभी देखेंगे कि क्या-क्या इन सब में पूछा जाएगा। तो जो पार्ट वन है इसमें सामान्य बुद्धि परीक्षण जो है इसमें क्या-क्या पूछा जाएगा। तो इसमें युक्ति संगत एवं आलोचनात्मक तथा विश्लेषणात्मक योग्यता जो है इसको पूछा जाएगा। यानी कुछ स्टेटमेंट दिए, दिए रहेंगे और आपको उसका आंसर बताना है, कंक्लूजन बताना है कि क्या होने वाला है। फिर सामान्य जो मानसिक योग्यता है उसमें ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे जो डायग्राम पे होंगे, जैसे ग्राफ डायग्राम से भी रीजनिंग में पूछे जाएंगे। जैसे ग्राफ दे देगा डायग्राम और उसमें से जो क्वेश्चन पुटअप किया जाएगा, तो ग्राफ डायग्राम आप लोग जरूर देख लीजिएगा, वो डिपेंड होगा सांख्यिकी, ग्राफिकी डायग्राम संबंधी ये सब सारी चीज़ें होंगी, इसको आप लोग देख लीजिएगा। और एक स्टेटमेंट दिया जाता है और उसका परिणाम पूछा जाता है कि क्या होगा, तो ये सब चीज़ें रीजनिंग में पूछी जाने वाली हैं। और फिर उसके बाद सामान्य ज्ञान जो होगा इसमें आप कंप्यूटर, कंप्यूटर से रिलेटेड चीज़ें पूछी जाएंगी, यानी हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, नेटवर्किंग और इंटरनेट, ईमेल के बारे में इससे पूछा जाएगा कंप्यूटर से। फिर उसके बाद उत्तर प्रदेश पे आधारित जो प्रश्न पूछे जाएंगे, यूपी का पेपर है तो ऑब्वियस उत्तर प्रदेश के बारे में बहुत पूछा जाएगा। तो उत्तर प्रदेश का मैंने एक स्कीम बनाई है, बहुत ही अच्छे अच्छे स्कीमें हैं जो इम्पोर्टेंट हैं और वो आएंगी, उससे बाहर कुछ नहीं आएगा। उसका मैंने एक वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं आई बटन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, उस पे, उस लिंक पे जाके आप लोग देख सकते हैं। और उत्तर प्रदेश के इम्पोर्टेंट फैक्ट्स भी बनाए हैं मैंने, जिसमें शिक्षा, संस्कृति, कृषि, ये सब सारी चीज़ें उसमें मैंने ऐड की हैं। उसका भी लिंक मैं आई बटन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, उस, उस लिंक पे जाके आप लोग देख लीजिएगा। तो उत्तर प्रदेश से जो पूछा जाने वाला है वो शिक्षा, संस्कृति, कृषि, जनसंख्या, व्यापार वाणिज्य, उद्योग और ललित कला केंद्र, ये सब सारी चीज़ें सब कुछ मैंने उसमें बताया उस वीडियो में, तो इसको आप लोग वहाँ पे जाके ज़रूर देख लीजिएगा। छोटा सा वीडियो है, आपको ज़रूर बेनिफिशियल होगा आपके लिए और फ़ायदा करेगा बहुत, और उसी से क्वेश्चन बनेंगे, क्योंकि मैंने सारे क्वेश्चन जो आने वाले हैं या आ सकते हैं और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे मैंने इस वीडियो में बताए हैं। फिर सामान्य मानव व्यवहार, अनुशासन, नैतिक नेतृत्व, महिलाओं का सशक्तिकरण, जो वुमेन एम्पावरमेंट है उसके बारे में भी आप लोग देख लीजिएगा, इससे क्वेश्चन भी बनेंगे। और भारत का इतिहास एवं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, तो हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चन भी मैंने डाले हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बेस्ड सारे हैं वो एंशिएंट के, वो भी आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। उसमें भारतीय इतिहास पूछा जाएगा, फिर उसमें जो इकोनॉमिक्स, आर्थिक और राजनीतिक पक्ष की सामान्य जानकारी होती है वो पूछा जाएगा, और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो हुए थे उस पर प्रश्न पूछा जाएगा, और फिर राष्ट्र, राष्ट्रीयता का अभ्युदय तथा स्वतंत्रता प्राप्ति के संबंध में सारपरक जानकारी इसमें दी गई है, ये भी पूछा जाने वाला है। फिर भारत एवं विश्व का भूगोल पूछा जाएगा, भारत एवं विश्व का भौतिक फिजिकल और जो फिजिकल रीजन है भारत का वो भी पूछा जाएगा, और फिर उसके बाद सामाजिक एवं आर्थिक भूगोल भी ये पूछा जाने वाला है। तो इकोनॉमिक, फिजिकल, ये सब सारे जोग्राफिकल पार्ट जो होते हैं भारत के वो सारे पूछे जाएंगे। तो वो सब लोग सब ये भी जितने भी ये सब सारी चीज़ें दी हुई हैं, भारत एवं विश्व का भौतिक, सामाजिक, आर्थिक भूगोल, भारत के भूगोल के अंतर्गत देश के भौतिक, सामाजिक एवं आर्थिक भूगोल के संबंध में भी प्रश्न पूछे जाएंगे, तो इसको आप लोग देख लीजिएगा। तो ये सामान्य ज्ञान से आने वाले हैं, ये सामान्य ज्ञान का सिलेबस हो गया। फिर उसके बाद है भारतीय राजनीतिक एवं शासन, ये भी पूछा जाएगा, जैसे संविधान के बारे में पूछा जाएगा। फिर राजनीतिक व्यवस्था क्या है, पंचायती राज, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको देख लीजिएगा। फिर तकनीकी एवं आदि भारतीय राजनीति एवं शासन के अंतर्गत देश के संविधान में क्या हो रहा है वो सब पूछा जाएगा। पंचायती, पंचायती राज और सामुदायिक विकास राजनीतिक प्रणाली के बारे में भी पूछा जाएगा। तो मेन पंचायती राज और उसका विकास, ये सब सारी चीज़ें देख लीजिएगा और संविधान जरूर देख के जाइएगा। फिर भारतीय अर्थव्यवस्था एवं सामाजिक विकास एवं गांधी गांधीवादी जो विचारधारा है उसके बारे में देख लीजिएगा, और बैंकिंग से भी क्वेश्चन आएंगे। तो ये सब सारी चीज़ें सामान्य ज्ञान में पूछे जाने वाला। फिर राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व की जो घटनाएं हैं, जो करंट इवेंट्स हैं, वो भी देख लीजिएगा। इसकी भी मैंने वीडियो बनाई है, तो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स जो हैं उत्तर प्रदेश के वो भी आप देख लीजिएगा। इन सारे चीज़ों का मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, या तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो मेरे प्लेलिस्ट में जो भी UPSSSC से रिलेटेड चीज़ें हैं वो सब मैंने UPSSSC की प्लेलिस्ट में डाल दी है। फिर सामान्य विज्ञान से क्या पूछा जाने वाला है, सामान्य विज्ञान से तीनों जैसे जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिक यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री जो है और बायो, इन सबसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। और बायो में क्या पूछा जा पूछा जाता है, विटामिन्स के बारे में देख लीजिएगा, कौन कौन सी बीमारियां होती हैं, विटामिन्स की कमी से, और कौन-कौन से विटामिन्स को हमको किसके लिए होता है, और विटामिन्स का जो नाम होता है, जो वो साइंटिफिक नेम होता है वो देख लीजिएगा, और बीमारियों, कौन से विटामिन की कमी से कौन सी बीमारियां होती हैं, ये सब भी, टीकाकरण का महत्व, जलचक्र जो है उसको देख लीजिएगा, पेयजल गुणवत्ता के मानक जो है उसको, और फिर ये सब चीज़ें भौतिक रसायन और जीव विज्ञान के अंतर्गत हैं, ये सब सारी चीज़ें आप देख के जाइएगा, इससे बाहर क्वेश्चन कुछ भी नहीं आएगा। फिर मैथ्स में देते हैं प्रारंभिक गणित जो हाई स्कूल हाई स्कूल लेवल की होगी, उससे क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें बीज गणित और रेखा गणित दोनों होगी। तो उसके बाद सामान्य हिंदी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो सिलेबस का ये टॉपिक है। सामान्य हिंदी से जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे ये भी 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 100 नंबर के, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हिंदी अच्छे से हिंदी ही जो होगा नंबर लाने, अधिक नंबर इससे आ, आ सकते हैं। इसमें क्या पूछा जाएगा, पठित अपठित गद्यांश जो होते हैं उसके बारे में पूछा जाएगा, वर्ण ध्वनि विचार ये सब भी पूछा जाएगा, लेखन व्यंजन मात्रा पहचान ये सब चीज़ें होंगी। और फिर शब्द प्रकार तत् तत्सम तद्भव पूछा जाएगा, देशज विदेशज कौन कौन से हैं वो पूछा जाएगा, संज्ञा सर्वनाम विशेषण क्रिया विशेषण अव्यय यानी पार्ट्स ऑफ स्पीच जो हिंदी के होते हैं वो सब पूछे जाने वाले हैं, और इसी से ही क्वेश्चन आएंगे। शब्द ज्ञान में आपको पर्यायवाची पर्यायवाची होना चाहिए, यानी एंटोनिम और सिनोनिम्स, पर्यायवाची विलोम और शब्दों का अर्थ भेद, शब्दों को मैच कराने के लिए पूछा जाएगा, और कुछ वाक्य दिए रहेंगे उसी से आपको आंसर बताना पड़ेगा। शुद्ध अशुद्ध ये सब पूछा जाएगा, और स्टेटमेंट को सही है या गलत इसको ये पूछा जाएगा। तो ये सब सारी चीज़ें देख के जाइएगा। फिर आ, फिर उसके बाद लिंग वचन पुरुष काल ये सब वाच्य ये सब चीज़ें पूछी जाएंगी, यानी कि हिंदी को पूरा ही कवर किया इन लोगों ने। फिर मुहावरे लोकोक्तियाँ भी पूछी जाएंगी, अनुवाद जो होते हैं समतुल्य शब्द चयन और वाक्यांश का अर्थ वो भी पूछा जाएगा। और उत्तर प्रदेश की मुख्य कौन कौन सी बोलियां हैं हिंदी भाषा के प्रयोग होने वाली, शुद्ध अशुद्ध कौन सी हैं, ये सब पूछे जाने वाली हैं। और हिंदी से अंग्रेजी तथा अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद ये भी पूछा जाएगा। हिंदी भाषा साहित्य का सामान्य ज्ञान, तो ये हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चन है। और हिंदी के मैंने विलोम शब्द कुछ बनाए हैं, अगर आपके लिए हेल्पफुल हैं तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वो सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी जो वो वीडियो मैंने बहुत पहले बनाया था, तो अभी जो पेपर हुए थे उसमें दो तीन क्वेश्चन उस वीडियो से आए थे, तो आप लोग उसको ज़रूर देख लीजिएगा। फिर उसके बाद ये सब सारी चीज़ें हो गई जो मैंने जो UPSSSC जो युवा कल्याण अधिकारी है उसके बारे में पूरी स्ट्रेटजी, जुलाई में पेपर होने वाला है और क्या सलेबस था ये सब मैंने आप लोगों को बता दिया, तो इसको फॉलो करिए। और अगर दोस्तों अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको लगता है कि आपकी थोड़ी सी भी मदद इससे हुई हो, तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद ये जो बेल आइकन है इसको ज़रूर दबा दीजिएगा, क्योंकि जो भी हम वीडियो बनाएंगे इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होंगी। अगर बेल आइकन सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। सो दोस्तों अगर आपको हमारी इस वीडियो को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा। और कमेंट करके हमें बताइएगा अगर वीडियो कैसी लगी है। अगर कोई भी आपका अगर सजेशन हो या क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। सो दोस्तों, thank you, thank you for watching and keep learning.